तैसमे में राहत देना तो दूर की बात है अवधी बीतने के बावजूत प्रक्रणों के निसारण के लिए आम लोगों को अभी ज्वेदिये के कारेलियों के चक्कर कार्टे पड़ रहे है आमजन के प्रातना पत्र तो दूर उच्छ स्थर से प्राप्त प्रक्रण भी तैसमे में निस्तारित नहीं हो रहे कुछ ऐसा ही आलम लोकायुक से प्राप्त प्रक्रणों का भी है किस मामले के कितनी पेंजेंसी है और इसके कारण क्या है यह जानने के लिए देखें परसिंधिया की एक्स्क्लूसिफ रिपॉर्ट लीज होल्ड के बजाए फ्री होल्ड का पट्टा लेने नाम हस्तांतरण कराने उप्विभाजन पुनरगठन और नब्बे एक कराने आधी के लिए आवेदकों का जेडिये कारयलियों में चक्कर काटना जारी है हाला कि इन प्रकरणों के निस्तारण के लिए इस 16 अक्टूबर को जेडिये परशासन ने नई स्टेंडर्ड ओपरेटिंग प्रोसीजर जारी की लेकिन इसका अब तक प्रकरणों की पेंडेंसी पर खास प्रभाव नहीं पड़ा है नागरिक सेवा केंद्र के कुल लंबित प्रकरणों को देखें तो अवधी पार प्रकरणों की संख्या में कुछ कमी जरूर हुई है लोग सेवा गारंटी कानून के तहत नाम हस्तांतरन प्रकरण के निस्तारण की समय सीमा 30 दिन है भूखंड के उप विभाजन और पुनरगठन के प्रकरण के निस्तारण की समय सीमा 45 दिन है और पट्टा जारी करने की समय सीमा 30 दिन है फिर भी निस्तारण का इंतिजार कर रहे अवधी पार प्रकरणों की कुल संख्या 828 है 19 अक्टूबर तक इन अवधी पार प्रकरणों की संख्या 949 थी 6 नवंबर 2024 तक के आकड़ों के मताबिक इन अवधी पार प्रकरणों में सबसे अधिक 318 प्रकरण भूखंडों के पट्टे के हैं उप्विवाजन पुनर गठन के 101, लीज होल्ड की बजाए फ्री होल्ड पट्टा देने के निन्यान में नाम अस्तान तरण के 88, भूरू पांतरण 91 के 67 और बिल्डिंग प्लान एप्रूल सिस्टम के 118 प्रकरण लंबित हैं अवधी पार प्रकरणों में सबसे अधिक 133 प्रकरण जोन 9 में लंबित हैं इनमें से भी लीज होल्ड के बजाए फ्री होल्ड पट्टे के भी सबसे अधिक अवधी पार प्रकरण जोन 9 में ही लंबित हैं नाम हस्तान तरण के सबसे अधिक 21 और पुनर गठन उप्विभाजन के सबसे अधिक 22 प्रकरण भी जोन 9 में ही लंबित हैं। पट्टे के सबसे अधिक लंबित प्रकरणों के मामले में भी जोन 9 दूसरे नंबर पर है। जोन 9 में 40 प्रकरण लंबित हैं जबकि उपायुक के पास किसी दूसरे जोन का कोई अत्रिक कार्यभार नहीं है पट्टे जारी करने में सबसे फिसदी जोन प्रत्वीराज नगर दक्षिन प्रथम है जिसमें 49 प्रकरण लंबित है 91 के सबसे अधिक 16 प्रकरण जोन 12 में लंबित है 91 के सबसे अधिक लंबित प्रकरणों के मामले में दूसरे नंबर पर जोन 14 है इस जोन में 12 प्रकरण लंबित है उप्विभाजन पुनर गठन के दूसरे सबसे अधिक 15 प्रकरण प्रत्वीराज नगर दक्षिन दुतिय जोन के है आमजन से जुड़े प्रकरणों का निर्धारित अवधी बीतने के बावजूद निस्तारण नहीं हो रहा है कमों बेश यही हाल राजस्तान संपर पोर्टल उच इस तर से प्रात्व प्रकरण और लोका युक्ष से जुड़े प्रकरणों का है जेडिये में मुख्यमंत्री कारेलाय, मुख्यसचिव कारेलाय, नगरियविकास मंत्री कारेलाय आदी से किसी प्रकरण में कारेवाही के लिए जो पत्र आते हैं उन पत्रों पर की गई कारेवाही की मोनिट्रिंग के लिए जेडिये ने document tracking system बना रखा है इस DTS में अधिकतर प्रकरण आम जन से जुड़े ही होते हैं 6 नवंबर तक DTS के आउधी पार लंबित प्रकरणों की संख्या 1555 है जबकि 19 अक्टूबर तक इन प्रकरणों की संख्या 1328 थी कोई शिकायत या समस्या दर्ज कराने के लिए सबसे सुलब राजस्थान पोटल पर JDA से संबंदित 562 प्रकरण लंबित हैं इनमें से 42 प्रकरण तो 2 महिने से लेकर 6 महिने से लंबित चल रहे हैं इसी तरह लोकायुक्ष से प्राप्त प्रकरणों में निर्धारित अवधी में JDA को लोकायुक्ष को जवाब भीजना होता है 6 नॉवंबर तक JDA में लोकायुक्ष से संबंदित 60 प्रकरण ऐसे लंबित हैं जिनमें जवाब देने की तय अवधी निकल चुकी है इनमें से 12 प्रकरण तो ऐसे हैं जिनमें JDA की ओर से एक बार भी जवाब नहीं दिया गया समय पर जवाब नहीं देने के कारण दो प्रकरणों में खुद JDA आयुक्ष को और दो प्रकरणों में JDA सची को लोकायुक्ष ने तलब किया है आम लोगों से जुड़े प्रकरणों का समय पर निस्तारित नहीं होना हो या डॉक्यूमेंट ट्रेकिंग सिस्टम से जुड़े मामले या फिर लोका युक्त सची वाले के मामलों में समय पर जाब नहीं भेजा गया हो इन सब के पीछे एक बड़ा कारण जेडिये में अधिकारी करमचारियों की कमी है और जिम्मेदारों के खिलाप सक्त कारवाई नहीं होना भी है इनी के चलते जेडिये में प्रकरणों का निस्तारण समय पर नहीं हो पा रहा है जेडिये में लगे अधिकतर जोन उपायुक्तों के पास दो या तीन जोन का कारयबार है जोन 6 प्रत्वीराज नगर उत्तर प्रत्म और प्रत्वीराज नगर उत्तर धुतिये इन तीनों जोन का कार्यभार एक ही उपायुक के जिम्में है जोन 1 और जोन 4 का कार्यभार एक उपायुक के पास है इसी तरह जोन दो और दस, जोन तीन और तेरे, जोन पाँच और बारे, जोन साथ और आठ, प्रतीरा नगर दक्षिर प्रतम और धुतिय जोन का कार्यभार एक-एक उपाईट के जिम्में है जेडिये में स्विकृत पदों में से करीब एक तिहाई पदों पर ही कार्मिक काम कर रहे हैं कनिष्ठ लेखाकार के पंद्रेपद, विधी सायक के दस पद, कनिष्ठ सायक के 75 और स्टेनों के दस पदों पर भरती की कवायद अब तक अधूरी है हालाकि भरती के लिए जेडिये के भरती नियमों में संशोधन की अधी सुचना जल्द जारी होने वाली है नियमों में संशोधन के बाद जेडिये दोबारा करमचारी चैन बोड को प्रस्ताव भेजेगा स्टाफ की कमी के अलावा पेंडेंसी का एक और कारण लापरवा कार्मिकों के खिलाप सक्त कारवाई नहीं होना है फाइलों पर एव्यावारी टिपनी और जान बूज कर फाइल को अटकाने वाली टिपनी करने वालों के खिलाप सक्त कारवाई की जरूरत है इसके अलावा जेडिये में लगाए ऐसे जोन उपायुक्त भी हैं जिने नगरिये विकास से सम्मंदित कारे का अनुभव नहीं है इसके लिए जरूरी है कि जोन उपायुक्तों के लिए आमुखी करण कारेशाला का नियमित आयोजन किया जाए जेडिये में आमँजन से जुड़े प्रकरणों की पेंडेंसी के कही कारण हैं जरूरी यह है कि इन कारणों का हल खोजा जाए तभी आमँजन को तैय अबधी में राहत दी जा सकेगी कैमरा परसंत तीरत के साथ अभी शेख शिर्वास्ताओ फर्स्ट इंडिया न्यूस चैपुर